हलो मैं डियर फ्रेंज गुड मॉर्णिंग अगा तो फ्रेंज आज का जो टॉपीक दो वोर्ड है दो वोड कन्फूजन होता है देखो आप सब्जेक्ट में सब्जेक्ट और सीटी जिन दो सब्जेक्ट दो वार्ड से दोनों वर्ड आप यूज कर सकते हैं स्पीकिंग में लेकिन ग्रैमेटिकली मैं कारेक्शन देखता हूं ठीक है आप यह बिगनर्स लेवल में हो तो आप तो यूज कर सकते हो लेकिन एज़ प्रॉफेशनल आप बनते हो प्रॉफेशनल का मतलब जहां रूद से रेगुलेशन्स आते हैं इफ यू भी यह प्रॉफेशनल में य लेकिन जब प्रॉफेशनल बनते हो तो आपको एक स्पेसिफिक स्पेसिफिक एरिया चूज करना पड़ता है ठीक है अप ना कि आप विग्यान का थी क्या कहते है पूरा साइंस का ही प्रॉफेशनल बन जाओगे नहीं ऐसा नहीं होता है आप एक चैप्टर एक थीसस कंप आप एक नजरिया से इंगलिज को देखिएगा नागडिक थेया लगएगा अप्जेक्ट का मतलब भी नागडिक होता है और शीटिजन का भी मतलब नागडिक होता है ठीक है तो सीटिजन कहां योज होता है एक प्रजा तंत्र प्रजा तंत्र आप जानते है न हमारी जो इंडिया है जो एक प्रजा तंत्रीक है प्रजा की प्रजा जो जनता की सरकार है जनता की ये देश है जनता ही ये देश की जो रूप रेखा चेंज कर के द्वारा सबकिस किया जाता है ठीक है तो प्रजातंत्री क्योंकि जनता जो बोले वही होगा तो यह मैं तो वह सब्जेक्ट यूज कर सकते हैं और जहां राजतंत्र होता है, जहां राजाओं का जो अंग होता है, राजाओं का राज होता हो, हम राजतंत्र में हम क्या करते हैं, subject यूज करते हैं, ठिक है, काई यूज कर सकते हैं, subject, देखिए, जैसे, example से समझे, the citizen of India, क्या, भारत इंडिया की क्या, नागडिक, the citizen of India, ऐसे लिखत होते हैं, the citizen of America, America भी एक लोगतांत्रिक देश है, ठीक है, America, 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 प्रणंसेशन देखिएगा, America, ठीक है, the citizen of America, तो यह प्रजतांत्रिक में हम यूज करते हैं, क्या, अब यहां यूज लगा सकते हो, यह citizens लगा के, आर लगा सकते हो, यह citizens लगा के, आर लगा सकते हो, अब जो आगे बनाने बनाते रहे हैं, यह मैं एक धांचा दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप इसे try करो, बना, अब देख रहे हैं, अशोक शमराट, मगद समराट, अशोक महान, ठीक है, अशोक, अब जानते हैं राजा, अब सबजेक्ट, सबजेक्ट्स अफ अशोक, आर आर या, आर तो होगा नहीं, यह पास्ट मैं था, वूर आप दे दो, ठीक है, वूर आप यूज कर लो, the subject of British देखिए British अभी तक ले लोग तांत्रिक भी है और प्रजा तांत्रिक भी है नहीं प्रजा तांत्रिक भी है और राज तांत्रिक भी है वहाँ राजा भी है रानी भी है एलिजाबेट किंग एलिजाबेट है ना एलिजाबेट रानी भी है और वहाँ सरकार भी बनती है तो वहाँ यह दोनों है आप वहाँ शेटीजन भी उज़ कर सकते हो वहाँ सब्जेक्ट भी उज़ कर सकते हैं so मेरा यही मोटो था कि आपको यह समझाओं आप कंफ्यूज मत करो ठीक है कहीं भी कंफ्यूज मत करो so hope you have understood well if you like this video if you like more more if you want more like this then comment me I will make more that's it if you like this video like share and subscribe because just because of your help I don't have any fun to promote my video for to promote my youtube channel just you are you are you are the one who can promote this video this youtube channel and you can reach you can reach taking with this video two others who are who will be benefited with this video so if you like this video like share and subscribe thank you